Hello, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। देखिएगा फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आरण्यक किसे कहते हैं, तो आरण्यकों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा आरण्यक, तो आरण्यक है ये ब्राह्मण ग्रंथों के अंतिम भाग हैं, ठीक है ना। और जैसे वेद हैं, तो वेद प्राचीन काल में जो ऋषि लोग थे वो जंगलों में एक पेड़ के नीचे बैठ के अपने शिष्यों को ज्ञान की बातें कहते थे, उन्हें ही वेद कहा गया है। और इन वेदों को फिर अलग-अलग वेदों के अलग-अलग जो भाग हैं, जैसे कि उपनिषद हैं, आरण्यक हैं, संहिता हैं, ब्राह्मण ग्रंथ हैं, वेदांग हैं, ठीक है ना। इन सब में हम वेदों के बारे में ही जानकारी प्राप्त करते हैं। और इसी प्रकार से ब्राह्मण ग्रंथों के जो अंतिम भाग हैं वो आरण्यक हैं। तो देखिएगा, ब्राह्मण ग्रंथों के बाद आरण्यकों की रचना की गई, जो ब्राह्मणों के अंतिम भाग हैं। और ब्राह्मण ग्रंथ को क्या है, तो ब्राह्मण ग्रंथ यज्ञों और कर्मकांडों के विधान व क्रियाओं को समझने में सहायक है, ठीक है ना। और जो आरण्यक है इनकी रचना अरण्यों अर्थात वनों में की गई थी, इस प्रकार इन्हें आरण्यक कहा जाता है। इनमें यज्ञों के स्थान पर ज्ञान एवं चिंतन को प्रधानता दी गई और इस प्रकार ये दार्शनिक रचनाएं हैं। इन्हीं से कालांतर में उपनिषदों का विकास होता है। और आरण्य ग्रंथों की संख्या बहुत अधिक है, किंतु इनमें कुछ ही मिलते हैं। इनमें प्रमुख बताइए, देखिए इनमें प्रमुख हैं वो कौन कौन से हैं? ऐतरेय, सांख्या, शांखायन, तैत्तिरीय, वृहदारण्यक, जैमिनीय और छोन्दोग्य। तो देखिएगा, पढ़ते हैं आरण्यक किसे कहते हैं। तो आरण्यकों के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करने से पहले आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकें, आप इतिहास के बारे में और भी नई नई जानकारी प्राप्त कर सकें। तो चलिए देखते हैं आरण्यक। तो आरण्यक हिंदू धर्म के सर्वोच्च धर्म ग्रंथ हैं। सायण के अनुसार इनका नामकरण का कारण यह है कि इनकी रचना एकांत अरण्य अर्थात जंगल में हुई और इनका अध्ययन भी एकांत में किया गया है, अतः इनका नाम आरण्यक पड़ा, ठीक है। आरण्यकों की विशेषताएं देख ली देख लीजिएगा क्या क्या हैं। आरण्यक हिंदू धर्म के पवित्रतम और सर्वोच्च ग्रंथ वेदों का गद्य वाला खंड है। आरण्यक ब्राह्मण ग्रंथों के अंतिम भाग हैं। इनमें मंत्रों की रहस्यात्मक शक्ति और जादुई प्रभाव का उल्लेख है।
आरण्यकों में तपस्या पर बल दिया गया है। इनमें ज्ञान और चिंतन को प्रधानता दी गई है। आरण्यकों में यज्ञ अनुष्ठान पद्धति, याज्ञिक मंत्र, पदार्थ तथा फल आदि में आध्यात्मिकता का संकेत दिया गया है। अतः हम कह सकते हैं कि वही आरण्यक हैं जो मनुष्य को आध्यात्मिक बोध की ओर झुकाकर सांसारिक बंधनों से ऊपर उठाते हैं। आरण्यक ग्रंथों का विभाजन, तो प्रत्येक वेद का एक या एक से अधिक आरण्यक होता है। अथर्ववेद का कोई आरण्यक नहीं है, ठीक है ना। तो देखिएगा हमने वेद किसे कहते हैं और चारों वेदों के बारे में अलग से पढ़, अलग से वीडियोस में पढ़ा और उपनिषदों के बारे में हमने पढ़ा है, तो हमारे पहले वाले वीडियोस देखिएगा, आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। ऋग्वेद के आरण्यक, तो ऋग्वेद के आरण्यक कौन कौन से हैं? ऐतरेय आरण्यक और कौशितकी आरण्यक, जिसको शांखायन भी कहा गया है। तो ऋग्वेद के आरण्यक, ऐतरेय आरण्यक, कौशितकी आरण्यक या शांखायन आरण्यक। सामवेद के आरण्यक, तावलकर आरण्यक, जिसे जैमिनीयोप उपनिषद भी कहा गया है, और छोन्दोग्य आरण्यक। तो सामवेद के आरण्यक कौन कौन से हैं? तावल, तावलकर आरण्यक, जैमिनीयोपनिषद और छोन्दोग्य आरण्यक। कई बार पूछ लेते हैं वेदों के आरण्यक, तो आप ढंग से देखिएगा इनको। यजुर्वेद के आरण्यक, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। तो शुक्ल यजुर्वेद के आरण्यक कौन से हैं? वृहदारण्यक। कृष्ण यजुर्वेद के तैत्तिरीय आरण्यक और मैत्रायणी आरण्यक। शुक्ल यजुर्वेद के वृहदारण्यक, कृष्ण यजुर्वेद के तैत्तिरीय आरण्यक और मैत्रायणी आरण्यक। अथर्ववेद के आरण्यक कौन से हैं? तो अथर्ववेद का कोई भी आरण्यक अभी तक उपलब्ध नहीं हुआ है, लेकिन जो गोपथ ब्राह्मण है उसमें आरण्यकों के अनुरूप बहुत सी सामग्री उपलब्ध है। तो गोपथ ब्राह्मण है किसका? अथर्ववेद का। लेकिन अथर्ववेद का अभी तक कोई भी आरण्यक उपलब्ध नहीं हुआ है। तो इस वीडियो में हमने आरण्यकों के बारे में जानकारी प्राप्त की। और भी जानकारी आपको प्राप्त करनी हो तो हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।